आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार। समाचारों के साथ मैं महजबी शोएब। पहले मुख्य समाचार। उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के विधानसभा चुनाव में भाजपा की ऐतिहासिक जीत, पंजाब में कांग्रेस को मिली सफलता। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने उत्तर प्रदेश में भाजपा की सफलता के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता और भाजपा अध्यक्ष अमित शाह की रणनीति को श्रेय दिया। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की राज्य सेवा मुख्य परीक्षा 2016 का परिणाम घोषित और मौसम केंद्र ने रीवा, शहडोल और सागर संभाग के साथ ही कुछ अन्य जिलों में गरज चमक की स्थिति बनने की संभावना जताई। अब समाचार विस्तार से। भाजपा को उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के विधानसभा चुनावों में ऐतिहासिक जीत मिली है। वहीं कांग्रेस को पंजाब में भारी सफलता मिली है। अब तक मिली जानकारी के अनुसार भाजपा उत्तर प्रदेश में 300 से अधिक सीटों पर जीत चुकी है या आगे चल रही है। यहाँ समाजवादी पार्टी, कांग्रेस गठबंधन और बहुजन समाज पार्टी को करारी हार का सामना करना पड़ा है। उत्तराखंड में भी भाजपा ने शानदार प्रदर्शन किया है। पार्टी को यहाँ सत्तावन सीटें मिली हैं। कांग्रेस को पंजाब में सतहत्तर सीटें मिली हैं। यहाँ आम आदमी की पार्टी को बीस सीटों के साथ दूसरे स्थान पर है। गोवा में कांग्रेस सत्रह सीटों पर विजयी रही, वहीं भाजपा को तेरह सीटों पर सफलता मिली है। मणिपुर में कांग्रेस और भाजपा के बीच कांटे की टक्कर चल रही है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता और पार्टी अध्यक्ष अमित शाह की शानदार रणनीति से उत्तर प्रदेश में भाजपा को अभूतपूर्व सफलता मिली है। भोपाल में मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि देश में गरीब और अन्य लोग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को विकास के मसीहा के रूप में मानने लगे हैं। इस जीत से श्री मोदी द्वारा उठाए जा रहे कदमों पर जनता की मोहर लग गई है। इधर उत्तर प्रदेश में भाजपा की ऐतिहासिक जीत पर भोपाल स्थित प्रदेश भाजपा मुख्यालय में जश्न मनाया गया। राज्य के अन्य हिस्सों में भी भाजपा कार्यकर्ताओं ने जीत का जश्न मनाया। उधर वरिष्ठ कांग्रेस नेता और राज्य विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह ने उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव नतीजों को लेकर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन में गड़बड़ी की आशंका जताई है। उन्होंने चुनाव आयोग से मांग की है कि चुनाव में ईवीएम के उपयोग पर वे फिर से विचार करें। उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश के चुनाव नतीजे जमीनी हकीकत के विपरीत हैं। उन्होंने ईवीएम मशीनों में बड़े पैमाने पर गड़बड़ी की आशंका जताई। प्रदेश में चल रही नमामि देवी नर्मदे सेवा यात्रा आज देवास जिले में नेमावर पहुँची। यहाँ मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और राष्ट्रीय स्वयं सेवा संघ प्रमुख मोहन भागवत ने यात्रा की अगवानी की। इस मौके पर जनसंवाद को संबोधित करते हुए श्री भागवत ने कहा कि नर्मदा सेवा यात्रा एक ऐतिहासिक अभियान है। उन्होंने नर्मदा नदी को पवित्र बताते हुए नदियों के संरक्षण के साथ ही इस यात्रा की सार्थकता के लिए प्रभावी कदम उठाने की बात भी कही। इस अवसर पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि सरकार नर्मदा किनारे बड़े स्तर पर पौधरोपण करने के साथ ही नर्मदा नदी को प्रदूषण मुक्त करने के लिए भी बड़े कदम उठाएगी।
बचत खाता धारक आगामी तेरह मार्च को सोमवार से अपने खातों से मनचाही राशि निकाल सकेंगे। इसके साथ ही नोटबंदी के बाद विभिन्न खातों से निकासी पर लगाई गई सभी प्रकार की सीमाएँ समाप्त हो जाएँगी। फ़िलहाल बचत खातों से हर सप्ताह अधिकतम पचास हज़ार रुपए निकाले जा सकते हैं। भारतीय रिज़र्व बैंक ने पिछले आठ फरवरी को चालू वित्त वर्ष की अंतिम द्विमासिक समीक्षा पेश करते हुए इसकी घोषणा की थी। चालू खातों, ओवरड्राफ्ट और कैश क्रेडिट खातों से निकाल निकासी की सीमा 30 जनवरी को ही समाप्त कर दी गई थी। आधिकारिक रूप से सीमाएँ समाप्त किए जाने के बावजूद बैंकों को अपनी ओर से एटीएम से पैसे निकालने की सीमा तय करने का अधिकार दिया गया है। पर्यटन विकास निगम द्वारा मध्य प्रदेश टूरिज्म अवार्ड 2017 के लिए ऑनलाइन आवेदन 15 मार्च से 15 अप्रैल तक जमा किए जा सकेंगे। निगम द्वारा अलग अलग श्रेणियों में लगभग 24 पुरस्कार निगम के अधिकारी और कर्मचारियों को दिए जाएँगे। ऑनलाइन जमा किए गए आवेदनों का परीक्षण एक स्वतंत्र ज्यूरी द्वारा किया जाएगा। प्रत्येक पुरस्कार श्रेणी के उद्देश्य और योग्यता के मापदंड भी निर्धारित किए गए हैं। प्रदेश के विमुक्त घुमक्कड़ और अर्ध घुमक्कड़ जनजाति वर्ग के विद्यार्थियों की पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन आवेदन 31 मार्च तक जमा हो सकेंगे। ऐसे विद्यार्थी छात्रवृत्ति के लिए आवश्यक दस्तावेज़ के साथ ऑनलाइन आवेदन दे सकेंगे, जो विमुक्त घुमक्कड़ और अर्ध घुमक्कड़ जनजाति वर्ग में आते हैं। प्रादेशिक समाचार आकाशवाणी भोपाल से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर लॉग इन करें। इसके अलावा प्रादेशिक समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर आर एन यू भोपाल पेज पर सुने जा सकते हैं। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा राज्य सेवा मुख्य परीक्षा 2016 का परिणाम घोषित कर दिया है। कुल 255 पदों के लिए ये परीक्षा चार संभागीय मुख्यालयों पर आयोजित की गई थी। इस परीक्षा में श्रेणीवार संख्या के पदों के तीन गुना आवेदकों को साक्षात्कार के लिए अस्थायी रूप से अर्ह घोषित किया गया है। परीक्षा परिणाम आयोग की वेबसाइट पर भी उपलब्ध हैं। अशोकनगर ज़िले में लोगों को स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से आगामी 15 अप्रैल को लाइफ लाइन एक्सप्रेस ट्रेन आएगी। कल अशोकनगर में सांसद ज्योतिरादित्य सिंधिया ने जानकारी देते हुए बताया कि ये ट्रेन 15 अप्रैल से 12 मई तक रहेगी। उन्होंने बताया कि इस ट्रेन के माध्यम से 23 से 29 अप्रैल तक सर्जरी, एक से तीन मई तक कटे होंठ, पाँच से दस मई हड्डी संबंधी बीमारी तथा ग्यारह और बारह मई को दांत, कान और हृदय रोग संबंधी जाँच और उपचार किया जाएगा। श्योपुर ज़िले के बगैदा तहसील के मुंडला गाँव में आज तड़के चंबल नहर के टूटने से बड़ी मात्रा में फ़सलों को नुकसान पहुँचा है। आधिकारिक सूत्रों के अनुसार चंबल संभाग के जिलों में आने वाले श्योपुर, मुरैना और भिंड जिलों में किसानों को पानी देने वाली चंबल नहर के 25 फीट से ज़्यादा टूट जाने के कारण ढाई हज़ार से ज़्यादा बीघा ज़मीन में लगी गेहूँ की फ़सल में पानी भरने से फ़सल को नुकसान हुआ है। विश्व बैंक रीवा सौर परियोजना की आंतरिक पार्श्वीन व्यवस्था विकसित करने के लिए ऋण उपलब्ध कराएगा। ये ऋण कम दर पर प्राप्त होने से टैरिफ पर पाँच पैसे का लाभ आंकलित है। रीवा अल्ट्रा मेगासोले संस्था देश की ऐसा ऋण लेने वाली पहली संस्था बन गई है। ये ऋण आगामी तीस मार्च को वॉशिंगटन में होने वाली विश्व बैंक की बोर्ड बैठक में स्वीकृत किया जाएगा।
मौसम। पिछले 24 घंटों के दौरान प्रदेश के चंबल, ग्वालियर और सागर संभागों के जिलों में अनेक स्थानों पर तथा भोपाल, रीवा और उज्जैन संभागों के जिलों में कहीं कहीं हल्की बारिश हुई। गुना से हमारे संवाददाता ने बताया है कि जिले में कल रात हल्की बारिश होने से धनिया, गेहूँ और चने की फसल को नुकसान हुआ है। दिन का अधिकतम तापमान रीवा में रीवा, सागर, ग्वालियर, भोपाल और इंदौर संभागों के जिले में काफी गिरावट दर्ज की गई। सबसे अधिक दिन का तापमान 33 डिग्री सेल्सियस खंडवा और छिंदवाड़ा, नरसिंहपुर, सिवनी, होशंगाबाद और मंडला में दर्ज किया गया। वहीं न्यूनतम तापमान में चंबल, जबलपुर और सागर संभागों के जिलों में कमी दर्ज की गई। प्रदेश में सबसे कम न्यूनतम तापमान 12 डिग्री सेल्सियस दमोह और श्योपुर कला में दर्ज किया गया। मौसम विभाग ने आगामी 24 घंटों के दौरान रीवा, शहडोल और सागर संभाग तथा मुरैना, भिंड, ग्वालियर, दतिया, विदिशा, रायसेन, नरसिंहपुर, जबलपुर, कटनी और छिंदवाड़ा जिलों में कहीं कहीं बारिश होने की संभावना जताई है। वहीं ग्वालियर, दतिया, भिंड, टीकमगढ़ और छतरपुर जिलों में ओलावृष्टि भी हो सकती है। राजधानी भोपाल में शाम के समय आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे। शहर में हल्की बारिश के साथ गरज चमक की स्थिति बन सकती है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। वित्त मंत्री जयंत मलैया ने आज दमोह जिले के बांदकपुर में एक हजार आठ सौ पचास हितग्राहियों को आवासीय पट्टों का वितरण किया। हरदा जिले में बोर्ड परीक्षा के बहाने स्कूल नहीं जाने वाले दस शिक्षकों को नोटिस जारी कर एक दिन का वेतन काटने के निर्देश दिए गए हैं। ऊर्जा मंत्री पारस जैन ने दतिया जिले के भांडेर में आज तैंतीस करोड़ की लागत से नवनिर्मित विद्युत सब स्टेशन का लोकार्पण किया। मुरैना जिले में कलेक्टर ने 28 मार्च तक ग्राम पंचायतों को खुले में शौच से मुक्त करने के निर्देश दिए हैं। अनूपपुर जिले में कलेक्टर ने दो ग्राम रोजगार सहायक को सेवा से बर्खास्त कर दिया है। शिवपुरी जिला मुख्यालय पर राज्य सरकार द्वारा शहरी क्षेत्रों के गरीब और जरूरतमंद लोगों को सस्ती दरों पर पौष्टिक भोजन उपलब्ध कराने की योजना की शुरुआत 29 मार्च से होगी। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के विधानसभा चुनाव में भाजपा की ऐतिहासिक जीत, पंजाब में कांग्रेस को मिली सफलता। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने उत्तर प्रदेश में भाजपा की सफलता के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता और भाजपा अध्यक्ष अमित शाह की रणनीति को श्रेय दिया। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की राज्य सेवा मुख्य परीक्षा 2016 का परिणाम घोषित और मौसम केंद्र ने रीवा, शहडोल और सागर संभाग के साथ ही कुछ अन्य जिलों में गरज चमक की स्थिति बनने की संभावना जताई। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचार का ये बुलेटिन समाप्त हुआ।